दोस्तों, नहाते समय अगर आपका पानी हार्ड है या उसका पीएच बहुत कम है तो दोनों ही कंडीशन में आपके बाल और आपके स्किन डैमेज हो सकते हैं केवल पानी के वजह से। आपने देखा होगा कई बार हम कोई एक जगह शिफ्ट करते हैं और फिर अचानक से हमारे बाल, हमारे स्किन अच्छे या बुरे होने लग जाते हैं। Sometimes the reason is just water, नहाने वाला पानी।
The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
Water की जो हार्डनेस होती है वो प्राइमरीली उसके अंदर कितना कैल्शियम, मैग्नीशियम जैसे मिनरल्स डिपॉजिट कितने डिसॉल्व्ड हैं वो मायने रखता है, और ये मिनरल्स ओवरऑल पानी की हार्डनेस को डिटरमाइन करते हैं। और पानी का जो पीएच होता है वो उसकी एसिडिटी या एल्कलिनिटी के हिसाब से गिना जाता है, जो कि हाइड्रोजन आयंस उसके अंदर कितने H plus ions concentration है उससे देखा जाता है। पानी की हार्डनेस और पीएच दोनों अलग-अलग हो सकते हैं और इन दोनों का एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप हो सकता है, इनडायरेक्ट और कोरिलेशन भी हो सकता है। जो एसिडिक वाटर होता है उसके अंदर जो मिनरल्स होते हैं उसकी सॉल्युबिलिटी बढ़ जाती है, उसके घुलने की क्षमता बढ़ जाती है। इस वजह से एसिडिक वाटर के अंदर हार्डनेस यानी कैल्शियम मैग्नीशियम ज्यादा होता है, और जितना पीएच कम होगा उतना ज्यादा डिसोल्यूशन कैल्शियम मैग्नीशियम का इसका होगा। अल्कलाइन वाटर के अंदर हाई पीएच होने की वजह से जो कैल्शियम मैग्नीशियम के मिनरल्स होते हैं ये सॉल्ट्स बन के डिपॉजिट्स हो जाते हैं नीचे, और वाटर हार्डनेस टेक्निकली कम हो जाती है। और ये जो फॉर्मेशन होता है, इसलिए जो अल्कलाइन वाटर होता है वो जो पाइप्स हैं या जहां जहां पे आप उसको लेके आते हैं उसके आसपास में एक स्केल्स या मिनरल बिल्डअप हो जाता है। ये बहुत जरूरी है आपको समझना कि पानी की हार्डनेस और पानी के पीएच दो अलग चीजें हैं, लेकिन दोनों ही आपको दिक्कत दे सकती है। अब अगर आपके घर में एक एसिडिक वाटर आ रहा है, hard water आ रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं? एक सिंपल सोल्यूशन है कि अगर आप पानी में नहाने से पहले baking soda डालें। baking soda डालने से क्या होगा? थोड़ा सा डालना, एक दो चम्मच, ज्यादा नहीं। baking soda क्या करता है, वो हेल्प करता है आपके स्किन को। क्यों? क्योंकि baking soda अल्कलाइन होता है, और कायदे से अगर आप अपनी स्किन का पीएच चेक करें तो स्किन का पीएच होता है आपका एसिडिक, लेकिन अगर आप उस पर हार्श सोप लगाएंगे, एनवायरनमेंट में पोल्यूशंस हैं और कुछ उल्टे सीधे स्किन केयर प्रोडक्ट्स और ये वो यूज करने की वजह से कई बार स्किन का पीएच बैलेंस बिगड़ जाता है, या वो बहुत अल्कलाइन हो जाती है, बहुत एसिडिक हो जाती है। दोनों केसेस में एक्सट्रीम लेवल्स पे जाने पे वहां ड्राइनेस आ सकता है, इरिटेशन आ सकता है और आपके अदर इश्यूज, छाले हो सकते हैं, एलर्जीज हो सकती है। अगर आपके घर में Hard water आता है, पीएच उसका कम है, तो उस पानी में baking soda डालने से जिसका पीएच 9 के आसपास है वो एक बफर जैसा काम करता है और नहाने के पानी में डालने से उस पानी की एसिडिटी को भी न्यूट्रलाइज करता है। और इवन अगर आपके पानी जो है वो अगर एसिडिक नहीं भी आ रहा है तो वो एक्स्ट्रा अल्कलाइन पानी आपके स्किन के ऊपर अगर एक्सेस एसिडिटी है तो उसको न्यूट्रलाइज करता है और स्किन के पीएच को उसके जो normal natural slightly acidic state के आसपास ले आता है। तो स्किन का पीएच बैलेंस रिस्टोर करने में मदद करता है। तो baking soda can help you अगर आपकी स्किन ड्राई रहती है, इरिटेशन रहता है, स्किन में सूदनेस ला सकता है, स्किन और बाल दोनों की हेल्थ को, ओवरऑल हेल्थ को इंप्रूव कर सकता है।